क्रंची, लाइट और डिलिशियस, ज़बरदस्त टेस्ट वाला जो बच्चों और बड़ों को पसंद आए वैसी रेसिपी है आज की। जी हाँ, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ ये बहुत ही टेस्टी और आसानी से बनने वाला murmura laddu. इसे आप पूरी लड्डू भी बोल सकते हैं। Hello everyone and welcome to Hit Recipes. Minimum ingredient से बनने वाले ये लड्डू आप स्नैक के रूप में एंजॉय कर सकते हैं या फिर कोई भी पूजा में प्रसाद के रूप में भी चढ़ा सकते हैं। इन्हें बनाने के लिए सबसे पहले मैंने एक कढ़ाई में तीन कप जितना मुरमुरा ले लिया है। मुरमुरा को अच्छे से साफ़ कर दिया है और इसे हम मीडियम फ्लेम पे दो से तीन मिनट तक रोस्ट कर देंगे। ध्यान रहे मुरमुरा का कलर चेंज नहीं होना चाहिए। इसे कंटिन्यूसली चलाते हुए हम रोस्ट करेंगे जब तक ये अच्छी क्रिस्प ना हो जाए। जब हमारा मुरमुरा क्रिस्प हो जाएगा तब हम इसे फ्लेम से निकाल देंगे और एक बोल में ट्रांसफ़र कर देंगे। मुरमुरा रोस्ट करने से हमारे लड्डू बहुत क्रंची बनेंगे, तो आप इस स्टेप को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। तो सारे मुरमुरा को जब हम बोल में ट्रांसफ़र कर देंगे तो उस बोल को हम साइड में रख देंगे। अब उसी पैन में हम लगभग एक कप जितना गुड़ ले लेंगे। गुड़ को आप ग्रेट कर सकते हैं, छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर सकते हैं या फिर आप उसे क्रश भी कर सकते हैं। लड्डू में थोड़ा शाइन के लिए हम इसमें दो टीस्पून घी मिला देंगे। गुड़ को ऐसे छोटे छोटे टुकड़ों में कट करने से या फिर इसे ग्रेट करने से ये बहुत आसानी से मेल्ट हो जाएगा। अब इसे हम मेल्ट करेंगे मीडियम या फिर मीडियम लो फ्लेम पे। अगर आपको गुड़ में कोई भी लम्स दिखे तो आप उसे थोड़ा थोड़ा इस तरह से क्रश करके ब्रेक भी कर सकते हैं। गुड़ अच्छे से मेल्ट होना शुरू हो चुका है और अब इस स्टेज पे हम थोड़ी थोड़ी देर में इसकी कंसिस्टेंसी चेक करते जाएंगे। आप देख सकते हैं गुड़ की सिरप का कलर चेंज हुआ है। अगर आप चाहें तो फ्लेवर के लिए लगभग एक चौथाई टीस्पून जितना इलायची पाउडर मिला सकते हैं, बट मैंने उसे स्किप किया है। तो अब इसकी कंसिस्टेंसी हम चेक करेंगे क्योंकि गुड़ में अच्छा उबाल आ चुका है। तो थोड़ा सा एक ड्रॉप लेके एक बोल पानी में हम इसे मिला देंगे और इस तरह से एक, इसे एक साथ ला देंगे। थोड़ा सा हमें सॉफ्ट या फर्म बॉल जितना चाहिए कंसिस्टेंसी, ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है। तो अब हम इसे थोड़ा और पकाएंगे लगभग एक और मिनट तक। एक और मिनट तक हम इसे पकाते जाएंगे। आप देख सकते हैं जैसे जैसे हम इसे पका रहे हैं इसका कलर थोड़ा गहरा होता जा रहा है। अब एक मिनट के बाद वापस हम एक ड्रॉप लेंगे और इस तरह से बोल में डाल देंगे। ये पानी नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे है। अब आप देख सकते हैं इसके मैं एक बॉल बना के तैयार करूंगी तो ये अच्छी सॉफ्ट बॉल वाली कंसिस्टेंसी है। बहुत अच्छे से इसकी कंसिस्टेंसी सेट हो चुकी है, बस इसके आगे हमें नहीं जाना है। तो एक और बार हम इसे इस तरह से मिक्स कर लेंगे और फिर आप देख सकते हैं कि कलर भी बहुत बढ़िया आ चुका है। फ्लेम को हम बंद कर देंगे। अब बंद फ्लेम पे ही हमें रोस्ट किया हुआ मुरमुरा इसमें मिला देना है।
मुरमुरा मिलाने के बाद आप इसे फ्लेम से निकाल भी सकते हैं। इसे आप किचन काउंटर पे अच्छे से मिक्स कर सकते हैं। अच्छे से हमें इसे मिक्स करना है जब तक कि गुड़ और मुरमुरा एक मेक ना हो जाए और जो गुड़ की सिरप है वो हमारे मुरमुरा को पूरी तरह से कोट ना कर ले। तो आप देख सकते हैं कि हमारा गुड़ और मुरमुरा अच्छे से मिक्स हो चुका है। गरम गरम मिश्रण में ही हमें इसके लड्डू बना देने हैं। तो मैंने अपने हाथों को थोड़ा पानी से अच्छा गीला कर दिया है। तो पानी डाल के हमें इस तरह से जितना हो सके उतना मिक्सचर लेना है और उसको लड्डू के शेप में बांध लेना है। देखिए, मिक्सचर बहुत गर्म होगा तो बहुत ध्यान से इस काम को कीजिएगा। और इसी तरह से बाकी के मिक्सचर के भी हमें लड्डू तैयार कर लेने हैं। आप अपने हिसाब से थोड़े छोटे लड्डू भी तैयार कर सकते हैं। एक बात का विशेष ध्यान रखिएगा, वो है गुड़ की सिरप का। तो अगर गुड़ की सिरप बहुत ज़्यादा हार्ड हो गई तो आपको लड्डू नहीं बन देंगे, और अगर गुड़ की सिरप बहुत पतली रह गई तो लड्डू में स्ट्रिंग टाइप कंसिस्टेंसी आएगी, लड्डू बिखर जाएंगे। तो गुड़ की कंसिस्टेंसी बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। लड्डू हमारे बन के तैयार हो चुके हैं। इसी तरह से आप भी सारे लड्डू को तैयार कीजिएगा और जब मन किया इसे एंजॉय कीजिएगा। जैसे जैसे हमारे लड्डू ठंडे होंगे वैसे वैसे ये सेट हो जाएंगे, हार्ड हो जाएंगे और इस तरह से अच्छा शेप भी पकड़ लेंगे। तो आप इन्हें ठंडे होने के बाद एक एयर टाइट कंटेनर में ट्रांसफ़र कीजिएगा और जब मन किया इसे आप एंजॉय कर सकते हैं। तो कैसी लगी आपको आज की रेसिपी? है ना बहुत आसान। अगर पसंद आई हो तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.